हाय फ्रेंड्स, आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं डॉक्टर सुभाष चंद्र सिंह को GSMP clinic and news channel के अंतर्गत टाइफाइड यानी आंत्रज्वर। टाइफाइड एक गंभीर समस्या है और आज के वीडियो के माध्यम से हमें ये घोषणा करते हुए अपार खुशी मिल रही है कि फिर एक मरीज जो असंभव सा बता रहे थे कि उनका केस था और बुखार से वो काफ़ी दिनों से वो बहुत ज़्यादा कष्ट काट रहे थे और उनका बुखार ये टाइफाइड बुखार साबित हुआ था और बहुत पुराना हो चुका था और पूरे बदन में उनको दर्द रहता था और ये बुखार हमेशा सदा के लिए ठीक नहीं हो पाता था, जिसके चलते पेट की समस्या और उन्हें बहुत ज़्यादा कमजोरी होता था। तो एक पहले से हम लेप्रोसी कुष्ठ रोगी का हम इलाज कर रहे हैं और उनका ठीक हो गया है, बहुत उनका लेप्रोसी बहुत आराम हो गया। कुष्ठ रोग हैंसन डिजीज जिसे कोढ़ कहा जाता है, हमारे इस पर कई वीडियो आप देख चुके हैं। टाइफाइड पर या पुराना बुखार पर बहुत ज़्यादा मेरा वीडियो नहीं है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि कोई भी बात हम पूरे ईमानदारी और सच्चाई के साथ बताते हैं। तो कुछ कुछ वीडियो हम अगला बताएंगे जिनको साउंड को केवल हम रिकॉर्ड कर पाए हैं, तो अगला वीडियो में किसी में हम सुनाएंगे आपको। उनका नाम हो गया है अरुण जी। उनका नाम हमारा जो मरीज हम देखते हैं अरुण जी के नाम से दवा जाता है। उन्होंने उनको चमड़े का कोई बीमारी है, उनका बहुत ज़्यादा वहाँ पर नोचनी खुजली और पानी जैसा निकलता है और कोई मलहम लगा रहे हैं, कोई एंटीबायोटिक एंटी फंगल दवा खाते हैं, लेकिन जड़ से आराम नहीं हो पा रहा है। तो उन्होंने संपर्क किया था। उसके पहले उन्होंने बताया कि उनका टाइफाइड जो है ये मेरे इलाज से यानी दो से तीन महीना उन्होंने यूज किया और उनका बुखार सदा के लिए चला गया। बुखार को अंत ज्वर कहा जाता है। इसमें आपको बड़ी आंत जो होता है इसमें आपको दर्द हो सकता है, पेट में भी दर्द आपको रहेगा, गैस बहुत ज़्यादा बनेगा, उल्टी जैसा मन हो सकता है और किसी किसी को डायरिया भी हो सकता है। बुखार जो है धीरे धीरे चढ़ता है, दो तीन चार डिग्री तक चला जाता है और रात को लगभग थोड़ा कम हो जाता है, फिर सुबह से चढ़ना शुरू होता है, रात तक बढ़ता है। तो ये हमने सिम्टम कुछ जाना है और ये इसका कारण है आपको गंदगी, माने दूषित खाना, इस तरह से कंटामिनेटेड वाटर, पानी का व्यवस्था सही से नहीं होना, अच्छा शुद्ध पानी नहीं ले पाना और नहा, आपको खाने से पहले ये हैंड वाश ज़रूर करें। हैंड वाश इस समय बहुत अच्छा अच्छा मिल जा रहा है मार्केट में विभिन्न ब्रांड का। तो घर में कई लोग साबुन लेके रख देते हैं, लेकिन साबुन से बच्चे का आदत जो है नहीं बनता है, साबुन थोड़ा झंझट लगता है। और ये जो होता है, बच्चे भी छोटा, बच्चे भी आराम से जाकर हैंड वाश से निकाल लेते हैं और उसमें दाबने से उनको मज़ा आता है, तो हैंड वाश भी बच्चे कर लेते हैं। तो इस तरह से वो टाइफाइड से बच जाते हैं। और ये साल्मोनेला टाइफी नाम के बैक्टीरिया जो है, इसके वजह से बुखार ये होता है। मेरा वीडियो इस पर आप नहीं देखे होंगे, लेकिन कोई भी बीमारी हम जब देखते हैं तो उसके बाद उसका कोई झंझटिया किस्म का पुराना मरीज जो असंभव सा केस लगे और वो ठीक होता है, तब हम जाकर लाइव करते हैं। या कोई थोड़ा बहुत बुखार है कुछ दिनों से, वो अगर ठीक भी हम कर दिए हैं तो उसका लाइव हम कभी नहीं करते हैं। लाइव हम उसी उसी वीडियो का करते हैं जिसमें मरीज द्वारा कोई ख़ास बीमारी ठीक हुआ है। तो हमने साउंड को तो रिकॉर्ड कर लिया है अरुण जी का, कभी वीडियो में सुनाएंगे आपको। थोड़ा साउंड कम आ रहा था इसलिए आज के वीडियो में हम नहीं सुना पाए हैं, थोड़ा सिस्टम में कुछ दिक्कत है। लेकिन हम साउंड सहित उनका जो हमसे बातचीत हुई थी, उनका बदन में काफ़ी दर्द रहता था, पेन, तो और किसी किसी को दाने दाने भी आ जाते हैं बॉडी में बुखार के साथ में, लाल लाल दाने भी निकल सकते हैं टाइफाइड में। तो टाइफाइड बुखार जो होता है इसमें पेट में आपको दर्द काफ़ी हो सकता है और इसमें कब्जियत भी हो सकता है और डायरिया, पेट खराब भी हो सकता है, पेट काफ़ी फूल सकता है। तो और हाथ ज़रूर धोए, हाथ ज़रूर आपको ये ज़रूर रखें। आपको हैंड वाश हैंड वाश जो होता है ऐसे मार्केट में बहुत सारा कंपनियों का मिल जाएगा, लाइफ बॉय का भी मिलता है और बहुत सारे कंपनी जो है वो आपको डेटॉल का भी आता है हैंड वाश। घर पर रखिए, आपको लगेगा महंगा थोड़ा लगेगा, जैसे तैसे हम लोग हैंड वाश हाथ धो लेते हैं बिना साबुन का, ऐसा करना उनके लिए स्वास्थ्य के लिए घातक हो जाता है। और ये डब्ल्यू एच ओ का भी रिपोर्ट है, टाइफाइड पूरे दुनिया में होता है, लगभग सभी देशों में टाइफाइड रहता है। तो इस तरह से टाइफाइड के मरीज ठीक हुए हैं। तो यदि आपको कोई पुराना बुखार है और आपको ठीक नहीं हो पाता है, इसमें टाइफाइड भी है, टीबी का एक मरीज का हम तो शायद उस पर हम वीडियो बना चुके हैं, टीबी का जो डेढ़ दो साल में ठीक नहीं हुए थे, मात्र हमारे एक महीना के ट्रीटमेंट से टीबी उनका ठीक हो गया था, आज भी बिल्कुल ठीक है वो।
तो आप जानते हैं कि ज़्यादातर वीडियो मेरा कुष्ठ रोग, हैंसन डिजीज, लेप्रोसी, कोढ़ पर आता है, उसके बाद फाइलेरिया पर, इसके बाद में इसके बाद में जो होता है टाइफाइड, टाइफाइड पर आप वीडियो मेरा आ रहा है। तो वीडियो में हम इसकी विस्तृत चर्चा कर देते हैं कि किसी भी सगे संबंधी को आसपास में अगल बगल में हर तरह का दवा आप इस्तेमाल कर लिए हैं, उसके बाद ठीक नहीं हुआ है। टाइफाइड का हर दवा बड़े से बड़े अस्पताल, आयुर्वेदिक दवा, न जाने होम्योपैथी में बैप्टिसिया बहुत ही चर्चित दवा है, पता नहीं हम तो बैप्टिसिया बहुत मरीजों को चलाते हैं लेकिन उससे सफलता नहीं मिलती है, जल्दी ठीक नहीं हो पाता है। तो अब उसके लिए हम खास फार्मूले का हमने प्रयोग किया। लगभग हमें दवाइयाँ बहुत दिनों से शोध रिसर्च करके हम रखे थे, उसके बाद उनका ट्रीटमेंट चला तो जाके उनका टाइफाइड बिल्कुल जड़ से ठीक हो गया। तो पुराना बुखार कोई भी क्यों ना हो, यदि आपका पुराना बुखार बड़े-बड़े डॉक्टर से दिखा लिए हैं, बड़े-बड़े अस्पताल से आप मिल चुके हैं, सब जगह दिखाएं, लेकिन बुखार आपको पूरा जड़ से ठीक नहीं होता है, आज भी आपको कमज़ोर कर रहा है, आज भी एलर्जी जैसा लाल लाल दाने लेकर आते रहते हैं, आपको काफ़ी डिस्टर्ब कर चुके हैं, काफ़ी कमज़ोर हो चुके हैं, हमेशा पेट में कोई ना कोई दर्द तकलीफ होते रहता है और पेट का प्रॉब्लम बना रहता है, बुखार ठीक नहीं होता है। तो आज के खास वीडियो में हम बताए हैं कि टाइफाइड भी अब ठीक हो जाएगा, चाहे टाइफाइड कितना भी पुराना क्यों ना हो, कितना भी झंझटिया क्यों ना हो। आपके घर में बीबी बच्चे, माता पिता, छोटे बच्चे, बड़े बच्चे, किसी को भी बुखार है और वो ठीक नहीं होता है, तो आज के खास वीडियो बनाने का मकसद है, लगभग मेरा ज़्यादा बुखार पर नहीं है, शायद दूसरा वीडियो होगा। तो पुराना बुखार ठीक हुआ है, मरीज का कहना है, हम उनका किसी दिन उनका वॉइस रिकॉर्ड करके रखा गया है, किसी दिन सुनाएंगे। वो बता देते थे, बता रहे थे कि उनका बुखार जो है असंभव सा लगता था कि उनके शरीर से ही जाएगा, काफ़ी कमज़ोर हो गए थे और शरीर में काफ़ी दर्द था। ये सब लक्षण उनका था। और विस्तृत किसी दिन हम बात करेंगे, जब हमें समय मिलेगा तो आपको ज़रूर उसके बारे में बताएंगे। तो बुखार टाइफाइड का है, ये ठीक हुआ है। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के बीच में शेयर करेंगे और उनका नंबर भी हम उपलब्ध करा देंगे ताकि आप समझ सके कि उन्हें उस, उन्हें क्या दिक्कत था। तो नंबर भी हम उपलब्ध कराने के लिए तैयार रहते हैं और उन, उनको इस बीमारी को जड़ से ठीक करने में मरीज़ हमारी मदद करेंगे। ताकि बताएं, मरीज़ ज़्यादा समझा सकते हैं उनको कैसे दिक्कत था, क्या दिक्कत था। हमने पूरा बीमारी को रिकॉर्ड किया और दवा दिया टाइफाइड का, होम्योपैथिक दवा, बैप्टिसिया तो बहुत जगह पर लिखा रहता है और निकामोंट भी लिखा रहता है, लेकिन उन सब दवाओं से हमें तो नहीं लगता है कि ठीक होगा। कई बार हम भी चलाए हैं, असफल हो जाता है आदमी। हम दूसरे फार्मूला से आपका पूरा सिम्टम को रिकॉर्ड करके जब हमने चलाया, कमजोरी ये सब थकान है, दर्द रहता है, उसके आधार पर तो कामयाबी मिली। तो वीडियो आप ज़रूर शेयर करिए। पुराना बुखार है, झंझटिया है, क्रोनिक हो गया है, बुखार का इलाज कराते कराते थक चुके हैं। कई आपको कई कई तो मलेरिया के बुखार भी कम कपी हमेशा कांपते रहते हैं और वो कई कई कपड़ा पहने रहते हैं। वो उन वो तो अभी हमारे सामने है, वो बगल के मरीज हैं, उनका उनका भी हरि मोहन नाम है, हरि मोहन जी वो हैं। वो छः महीने रोज़ हमेशा दौड़ते रहते थे छपरा। कई बच्चे तो छपरा हमारे यहाँ से नज़दीक पड़ता है, वहाँ पर बहुत लोग इलाज कराने जाते हैं, बिहार में है छपरा जिला। वो बच्चे को बार बार जाते देखकर किसी ने बताया कि आप जाके डॉक्टर साहब से मिलिए, डॉक्टर सुबोध चंद्र सिंह। वो उस बच्चे का हमने देखा पूरा जड़ से क्योर हो गया। फिर भी हमको वीडियो बनाने में इतना इंटरेस्ट नहीं था। बुखार के लिए हम समझते थे कि लोग दुनिया का ठीक हो जाता है, लेकिन जब मालूम चला कि बुखार भी बहुत लोगों का ऐसे है कि टाइफाइड है, उनका ठीक ही नहीं होता है, उनको बरसों बरसों तक उनका शरीर में उसका असर रह गया है। तो साफ़ सुथरा आप हमेशा हाथ धोकर ही खाना बनाएं, खाना खाएं, बच्चों सबको भी आदत डालें और हैंड वाश ज़रूर आप घर पर रखिए, कई बीमारियों से बचाता है। हैंड वाश आपके घर में नहीं रहने के वजह से टाइफाइड आपके घर में आ सकता है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, ज़्यादा हम नहीं बताएंगे, लेकिन पुराना बुखार बुखार आपको हो गया है, असंभव सा लगने वाला भी आज के डेट में ठीक हुआ है, ये आज का रिपोर्ट है। इसीलिए हम इस वीडियो के माध्यम से टाइफाइड के बारे में आपको जानकारी दे रहे हैं। आपको कोई ऐसा किसी को है बीमारी तो आप उस मरीज़ से आप संपर्क कर सकते हैं, नंबर हमारे डायरी में उपलब्ध है और उसका हम शेयर कर देंगे, आप बातचीत कर सकते हैं अथवा अपने पूरा डिटेल्स भेज करके आप अपने बीमारी के बारे में जानकारी ले सकते हैं। तो आज के खास वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।